सबसे ज़्यादा पूछा गया क्वेश्चन है कि मैम crystals का तो समझ में आता है, बट क्या मेरे लिए ये क्रिस्टल मुझे सूट करेगा, क्या ये क्रिस्टल मेरे लिए अच्छा है, क्या मुझे ये क्रिस्टल पहनना चाहिए, मुझे कौन सा क्रिस्टल सूट करेगा, मैं किस बेसिस पे क्रिस्टल पसंद करूँ या चूज़ करूँ, डेट ऑफ बर्थ से करूँ या destiny number से करूँ या सन साइन से करूँ या मून साइन से करूँ या जो मुझे प्रॉब्लम एरिया आ रहा है उससे करूँ। वेल, इन सब के आंसर्स हैं, आप किसी तरीके से भी चूज़ कर सकते हैं, इनमें से कोई भी एरिया पे आप ये ले सकते हैं। लेकिन बेसिकली ये वाली जो वीडियो है आपको एक बहुत स्पेसिफिक आंसर दूंगी जिसमें आप समझ पाएंगे कि आपके लिए कौन सा क्रिस्टल ज़्यादा ज़रूरी है या कौन से क्रिस्टल के साथ आप रेजोनेट कर सकते हैं। नमस्ते, welcome to Nitty Gritty with Dr. Neeti Kaushik and thank you so much for this beautiful abundant family. Crystal की बात करें तो मैं बहुत टाइम से crystals के बारे में रील्स और बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आपको दे रही हूँ और आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में भी आ रही हैं। अब ये पर्टिकुलर वीडियो मैं आपसे Birth Number 1 से लेके Birth Number 9 तक की बात करूँगी, जिसमें Birth Number और destiny number हम दोनों की बात करेंगे। अब आप सीधे स्ट्रेट अवे आप अपना Birth Number चेक करके और टाइम स्टैम्प से वहाँ मत पहुँच जाइएगा, क्योंकि बाद में आप वो क्वेश्चंस पूछेंगे जिनके आंसर मैं बिगिनिंग में देती हूँ और आप जल्दबाजी के मारे वो सारे चीज़ों को स्किप कर जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो बातें हैं उन्हें आप ध्यान से सुनिए, उसके बाद आप टाइम स्टैम्प पे जाइएगा। पहली चीज़ तो ये कि आप अब इस वीडियो को कैसे देखेंगे, आप अपनी डेट ऑफ बर्थ के नंबर के हिसाब से देखेंगे। अगर आपकी एज 35 इयर्स तक है, मतलब whatever is your age from now to 35 years तक हैं आप देख रहे हैं, तो आप प्रेफरेबली अपना Birth Number कंसिडर करेंगे crystals रिकमेंडेशन के लिए। अगर आपकी एज 35 एंड अबव है तो आप प्रेफरेबली अपना क्रिस्टल रिकमेंडेशन लेंगे as based on your destiny number. Clear? तो अब सबसे पहले हम कहें Birth Number, बर्थ का नंबर। अगर मेरा Birth Number 21 है तो दैट मीन्स मैं 3 से गवर्नड हूँ। तो हर एक Birth Number के एक अलग-अलग नंबर्स हैं जो मैंने बहुत सीरीज़ में भी बनाया है। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ फर्स्ट है या आपकी डेट ऑफ बर्थ टेंथ है या आपकी डेट ऑफ बर्थ नाइनटीन्थ है या आपकी डेट ऑफ बर्थ ट्वेंटी एट्थ है, इन सब का सम टोटल हम 1 आता है, तो यानी आप सब नंबर 1 की कैटेगरी में आएंगे। I hope this is clear to you. Similarly destiny number क्या होता है, हमारी पूरी डेट ऑफ बर्थ का जो टोटल सिंगल डिजिट में लेके आते हैं उसको हम destiny number कहते हैं, राइट? तो आप अपनी टोटल डेट ऑफ बर्थ निकालेंगे और उसका जो सिंगल डिजिट में लेके आएंगे वो आपका destiny number होगा। मैं अगर अपनी डेट ऑफ बर्थ की बात करूं तो 21 नवंबर 1966 is my date of birth. इसका सम टोटल बनता है 27, 2 प्लस 7 इज़ 9। तो मैं किसको कंसिडर करूंगी, मैं destiny number को कंसिडर करूंगी बनिस्पत इसके कि Birth Number के। बट दैट डजेंट मीन कि Birth Number मेरा फेवर नहीं करेगा, डेफिनेटली करेगा, बट मैं अब उस स्टेज पे हूँ अपनी लाइफ की कि I am governed more by my destiny number rather than the birth number.
क्लियर हो गया? अब आप सबसे पहले इस वीडियो को यहीं पॉज करो, उसके बाद अपनी पूरी डेट ऑफ बर्थ लिखो। आपको मालूम होगा कि आप 35 साल के हैं, उससे कम है या उससे ज़्यादा है। अकॉर्डिंगली हम दोनों के साथ डिटेलिंग में डिस्कस करेंगे। तो ईच Birth Number के बेसिस पे मैं आपको तीन crystals रिकमेंड करूंगी। अब वो crystals क्यों मैं Birth Number के बेसिस पे रिकमेंड कर रही हूँ, हम सब के साथ एक ना एक डेटी हैं, यानी हम सब एक प्लैनेट से जुड़े हुए हैं। उस प्लैनेट से जिससे हम जुड़े हुए हैं वो प्लैनेट हमारे लिए हमेशा हेल्पफुल ही है, 90% हेल्पफुल होते हैं, अनलेस एंड अनटिल वो कहते हैं ना वक्री हो गए या कॉम्बिनेशन ऐसा हो गया उस टाइम में प्लैनेट का कि तीन, दो या तीन प्लैनेट हमें इस तरह से इम्पैक्ट करें कि वो हमारे ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट आ रहा है या पॉजिटिव इम्पैक्ट आ रहा है। स्टिल 90% ऑफ द टाइम आप उससे Birth Number वाले प्लैनेट से पॉजिटिवली ही गवर्नड रहेंगे, अनलेस एंड अनटिल कोई मेजर गूफ अप है आपके होरोस्कोप में या चार्ट में या प्लेसमेंट ऑफ दैट प्लैनेट में। एंड सेकेंडली destiny number भी अगर आता है तो आप उस पर्टिकुलर नंबर से कहीं ना कहीं पॉजिटिवली रेजोनेट करेंगे ही करेंगे। शुरू करें आप। तो सबसे पहले हम बात करेंगे नंबर वन की, जो लोग पैदा हुए हैं एक तारीख को, दस तारीख को, उन्नीस तारीख को या अट्ठाईस तारीख को, या फिर उनका destiny number सिंगल डिजिट में वन आता है, तो ऐसे में आप लीडरशिप स्किल्स आपकी बहुत कमाल की होती हैं, आप क्रिएटिव भी होते हैं, आप गो गेटर होते हैं और आप शाइन करते हैं अपनी लाइफ में। तीन crystals जो आपको हमेशा हेल्प करेंगे वो है नंबर वन citrine, दूसरा carnelian और तीसरा amber. आप इन तीनों crystals को किसी भी फॉर्म में अपने साथ यूज़ कर सकते हो। तो अगर आप मुझसे हाँ ये भी चाहते हो कि मैम एक वीडियो ये भी बना दीजिए कि टम्बल्स को हम यूज़ करें तो कैसे यूज़ करें, या एंजल्स को यूज़ करें तो कैसे यूज़ करें, या ब्रेसलेट्स को यूज़ करें तो कैसे करें, या ट्री को यूज़ करें तो कैसे करें, अगर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखेंगे तो मैं इस पूरे क्रिस्टल से रिलेटेड मैं एक सीरीज़ ही बना दूंगी ताकि आपको हर एक चीज़ का आंसर यहाँ पे मिल जाए। अब हम आते हैं सेकेंड नंबर पे, नंबर टू पे। अगर आपका Birth Number टू है, या आप ग्यारह तारीख को पैदा हुए हो, या बीस तारीख को पैदा हुए हो, या उनतीस तारीख को पैदा हुए हो, या आपका destiny number सिंगल डिजिट में टू आता है, तो आप ऐसे में आप वो लोग हो जो दिल से गवर्न्ड हो, मतलब दिल के राजा हो। आपके लिए मून एनर्जीज बहुत स्ट्रांगली आपकी लाइफ को इम्पैक्ट करती हैं। आप बहुत सोबर हो, बहुत प्यार देने वाले हो, इमोशंस के साथ भरे हुए हो, सेंसिटिव हो, डिप्लोमेट भी हो। आपके लिए moonstone हमेशा हमेशा हेल्प करेगा। मदर ऑफ पर्ल यूज़ कर सकते हैं, moonstone का पेंडेंट, ब्रेसलेट, रिंग कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, aquamarine यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको इनमें से कुछ भी यूज़ नहीं करना, दस मिनट के लिए selenite का आप टॉवर छोटा सा लेकर उसके साथ बैठकर मेडिटेट कर सकते हैं और उस मेडिटेशन से आप इसका पूरा पूरा फ़ायदा उठा सकते हैं। अब मैं आती हूँ नंबर थ्री पे। अगर आप नंबर थ्री से गवर्न्ड हैं, यानी आपका Birth Number या तो तीन है या बारह है या इक्कीस है या तीस है, इनमें से कोई भी है, या आपका destiny number सिंगल डिजिट में थ्री है, आप जुपिटर से गवर्न्ड हैं।
आप बहुत हद तक आपके अंदर एक एक लीडरशिप की भी ट्रेट्स हैं, आप क्रिएटिव भी हो, आप आउट ऑफ द बॉक्स सोचते हो, आप सबसे हट के कुछ करते हो, आप बहुत पैशनेट हो जो भी करते हो उसके लिए और बहुत दिल से चीज़ों को करते हो। तो ऐसे वाले जो लोग हैं उनके लिए क्या-क्या, आ, कौन से crystals important? Amethyst, citrine, green aventurine, even ametrine. जैसे आपको मैं कहूँगी amethyst और citrine का कॉम्बिनेशन है एमेट्रीन, आप इवन एमेट्रीन यूज़ कर सकते हो। तो आपके लिए ये चार अलग-अलग crystals हैं जो आप किसी भी फॉर्म में यूज़ कर सकते हो। और तो और आप इनकी एक, अ, amethyst की या फिर citrine की बॉल आप अपनी टेबल पर भी रख सकते हो और उससे आपका, अ, कहते हैं ना बहुत ज़्यादा अच्छे से फोकस लगेगा और आप साथ में बहुत सारा काम भी कर पाएंगे, क्रिएटिवली आप काम कर पाएंगे। अब मैं आती हूँ नंबर फोर पे। जो लोग पैदा हुए हैं चार तारीख को, जो लोग पैदा हुए हैं, अ, तेरह तारीख को, जो लोग पैदा हुए हैं बाईस तारीख को, जो लोग पैदा हुए हैं इकतीस तारीख को, इनमें से कोई भी आप हैं या आपका destiny number चार है, sum total of the number which comes out as a single digit four, आप उनमें से हो जो कहते हैं आपको ना नो नॉनसेंस नंबर कहा जाता है, मतलब आप सटीक जो है जो है, आप बड़े प्रिंसिपल्ड किस्म के लोग होते हो, बहुत आगे बढ़ के सबकी हेल्प करने वालों में से होते हो, बहुत ज़्यादा स्टेबल होते हो, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल होते हो, आपके अंदर एक स्किल है और वो स्किल आपको किसी भी काम को पूरा करने में हेल्प करती है। क्यों? क्योंकि आप चीज़ों को बहुत ढंग से या ऑर्गेनाइज्ड वे में काम करते हो। तो ऐसे लोगों के लिए कौन से crystals हैं जो बहुत हमेशा हेल्प? smokyquartz आपको ग्राउंडेड रखेगा, hematite आपको अगेन ग्राउंडिंग करके रखेगा और आप अपने काम को बहुत शिद्दत से और अच्छे से कर पाएंगे। Black tourmaline and blackobsidian also will help you and protect you against all the odds in your life. अब मैं आती हूँ नंबर फाइव पे। नंबर फाइव जिनकी डेट ऑफ बर्थ है, या आपकी डेट ऑफ बर्थ चौदह तारीख है, या आपकी डेट ऑफ बर्थ तेईस तारीख है किसी भी महीने की, या फिर आपकी destiny number फाइव है, sum total of all the numbers coming back to one single digit. बहुत रेस्टलेस किस्म के लोग होते हो, बहुत, अ, टिक, टिक नहीं पाते हो एक जगह, आपको बहुत सारी चीज़ों में वैरायटी चाहिए, चाहे वो खाने में वैरायटी हो, चाहे चीज़ों को करने में। जहाँ आपको लगने लगता है कि ये रूटीन सा बनने लगा है, आप वहीं से उठ खड़े होते हो। आपको, अ, मतलब आप एक तरह से ना you are very very brainy, you are very intelligent और आपका ब्रेन चौबीसों घंटे काम करता है, आपको थोड़ी देर की भी शांति नहीं देता। ऐसे में आप सब लोगों के लिए कौन सा क्रिस्टल, कौन से crystals मैं रिकमेंड करूंगी? aquamarine, citrine, गार्नेट और amethyst. amethyst और citrine का कॉम्बिनेशन है एमेट्रीन, जो मैंने पहले नंबर थ्री के लिए भी बोला था और वो आपके लिए भी फ़ायदा करेगा ही करेगा। So this is about number five. अब मैं आप बात करती हूँ नंबर सिक्स वाले लोगों की। तो अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ सिक्स्थ है, फिफ्टींथ है, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ एनी मंथ है या destiny number सिक्स आता है, तो ऐसे में आप लोग सिक्स यानी वीनस से गवर्नड होते हो।
लग्जूरियस रहना आपको अच्छा लगता है, लग्जूरियस लाइफस्टाइल, अच्छे से पहनना ओढ़ना, तरीके से रहना ये अच्छा लगता है। आप बहुत सबका बहुत भला करना चाहते हो, आपका दिल में बहुत सारी वार्मथ है, बहुत सारा प्यार है, बहुत सारा अपनत्व है और आप बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेना पसंद करते हो। आपके लिए कौन से क्रिस्टल सबसे ज़्यादा अच्छे रहेंगे? Moonstone, rhodonite and rose quartz. ये तीनों के तीनों आपको सेल्फ लव देंगे, क्योंकि 90% ऑफ द टाइम आप सेल्फ लव की कमी से महरूम रहते हैं। तो ये तीनों के तीनों आपको हेल्प करेंगे टू टू एक तो आपको इमोशनली पेप अप करेंगे, प्लस आपको सेल्फ लव बहुत अच्छे से देंगे ताकि आप खुद भी प्यार से भरे रहें और दूसरों को भी उतना सारा प्यार दे पाएँ। अब मैं आती हूँ नंबर सेवन पे। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ सेवन्थ है, अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ सिक्सटीन्थ है, अगर आपकी date of birth twenty fifth of any month, that means you are governed by number seven. Seven is about Ketu, seven is about Ganesh ji, seven is about lot of wisdom, या आपका destiny number सेवन है। तो ऐसे में आपके एनालिटिकल स्किल्स बहुत कमाल के हैं, स्पिरिचुअलिटी से आप भरे हुए हो, आप हटके सोचते हो, हटके देखते हो, आप एक कहते हैं ना एक नॉर्मल इंसान जैसे नहीं हो, आप हर चीज़ को बहुत वाइडली और बहुत डेप्थ में अच्छे से इंट्रोस्पेक्ट करते हो और समझते हो और हर चीज़ की डेप्थ तक जाते हो, बिकॉज आपको पता है रियल गोल्ड जो है ना वो अच्छे से अंदर घुस के ही मिलेगा मुझे, सरफेस पे नहीं मिलने वाला। सो, आप लोगों के लिए कौन से क्रिस्टल सबसे ज़्यादा अच्छे रहेंगे? Clear quartz, selenite and lapis lazuli. ये आपकी थर्ड और टॉप चक्रा के लिए बहुत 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 अच्छे रहेंगे और क्लैरिटी आएगी थॉट्स में और अच्छे से आप चीज़ों को इंट्रोस्पेक्ट कर पाओगे और अपना हंड्रेड परसेंट नहीं टू हंड्रेड परसेंट किसी भी एफर्ट का दे सकेंगे। अब मैं आती हूँ नंबर एट पे। तो अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ एट है, अगर आपकी date of birth seventeenth of any month है, ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ एनी मंथ है, या फिर destiny number एट है, तो ऐसे में आप सब लोग एट से गवर्नड हो। एट का मतलब क्या है? Saturn. Saturn is a tough task master, यानी आप चीज़ें कहते हैं ना एक एक सख्त टीचर जैसे हैं आप लोग। आप दूध का दूध पानी का पानी करना जानते हैं। आपके अंदर एक कमाल का एम्बिशन होता है और आपके अंदर एक बिजनेस सेंस जो है ना वो भी एक मतलब अलग ही लेवल की है। आप लोग भी बहुत प्रैक्टिकल हो और जो भी आप फैसले लेते हो बहुत सोच समझ के और मनी रिलेटेड, नंबर्स रिलेटेड, इस तरह से आप फैसले लेते हो। आपके लिए hematite बहुत अच्छा है, आपके लिए गार्नेट बहुत अच्छा है, क्योंकि ये आपको ग्राउंडेड रखेंगे, आपको बुरी नज़र से बचाएंगे। और इसके अलावा अगर और सारा धन कमाना है, बहुत सारा मनी और कमाना चाहते हैं, तो pyrite आपको बहुत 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 सक्सेसफुली हेल्प करेगा। अब मैं आती हूँ लास्ट नंबर पे और लास्ट नंबर है नंबर नाइन। तो अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है ninth, eighteenth, twenty seventh of any month, that means you are governed by nine, या आपकी destiny number नाइन है, तो आप के साथ कौन सा प्लैनेट है? मार्स है, जो आपके साथ हमेशा खड़ा है और वो प्लैनेट आपको इंस्टेंट रिजल्ट्स देता है।
एज नंबर नाइन आप ह्यूमैनिटेरियन हो, आप दूसरों के लिए आए हो। आपका काम ही यही है कि मैं दुनिया में बहुत सारा प्यार और बहुत सारा मतलब बहुत सारी तकलीफ़ों को ठीक कर सकूं, बहुत सारा प्यार दे सकूं, बहुत सारा जैसे मैजिक बैंड हो मेरे हाथ में और मैं सब कुछ चेंज कर पाऊँ और सबको एक एक प्रॉपरली कहते हैं ना पॉजिटिव थॉट्स दे पाऊँ। कमाल की विजडम है आप लोगों के अंदर और क्रिएटिविटी तो एक अलग ही टेंजेंट पे है। तो आप जैसे लोगों के लिए कौन सी चीज़ है जो हेल्प करेगी, कौन से crystals हैं जो आपको हेल्प करेंगे? Turquoise, citrine, amethyst and ametrine, ये चारों के चारों crystals आपकी बहुत हेल्प करेंगे अपनी लाइफ में उस पर्पस को आगे ले जाने के लिए। सो, ये हो गए कुछ रिकमेंडेशंस crystals की। ये ये वाले crystals हमेशा आपके साथ जुड़ेंगे तो आप खुद अपने आप अपनी लाइफ में मैजिक और चेंज होता हुआ देखेंगे। अब आपको कौन से लेने हैं, क्या सारे लेने हैं? नहीं, एक या दो लेने हैं, आप एक से भी काम चला सकते हो। आपको पहनना अच्छा नहीं लगता, मैं तो पहनती हूँ, मुझे तो बहुत मज़ा आता है। अगर आप कहते हैं नहीं मुझे अच्छा नहीं लगता पहनना, तो आप उसके साथ मेडिटेट कर सकते हैं, टम्बल्स लेके मेडिटेट कर सकते हैं, आप बॉल्स ले सकते हैं बड़ी बड़ी और वो बॉल्स आप अपने वर्क टेबल पे रख सकते हैं। आपके अगर रिलेशनशिप वाले एरिया में रखना है तो वहाँ रख सकते हैं। आप मुझे बताइएगा अगर आप इस बारे में, crystals के बारे में और जानकारी चाहते हैं, बहुत सारी और नॉलेज ऐसी जो आप as as a layman उसको समझ पाएँ, देख पाएँ, सीख पाएँ, कर पाएँ, तो I will be more than happy to guide you and help you for this. Thank you so much once again और आपका तहे दिल से आभार और तहे दिल से शुक्रिया इस चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए और मुझे बहुत सा प्यार देने के लिए। Thank you, God bless you.